Hello students, welcome back to my channel E-learning Accounts and Maths. Students, हमने लास्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 8 तक सॉल्व कर लिया था। आज हम करेंगे Question9. तो देखिए Question9 में क्या कह रहा है, calculate the value of goodwill on the basis of 3 years purchase of the weighted average profit of the last 5 years. इसमें हमें गुडविल कैलकुलेट करना है, 3 ईयर परचेज दिया हुआ है एंड लास्ट 5 ईयर का प्रॉफिट एंड लॉस दिया हुआ है। Profit to be weighted 1 2 3 4 and 5, the greatest weightage to be given to the last year. Greatest weightage हमें लास्ट ईयर को देना है। इट मींस यहाँ जो 1 2 3 4 एंड 5 लिखा हुआ है, इसमें से ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा है, ग्रेटेस्ट वेट कौन है, इसमें 5 है, तो ये हमें लास्ट ईयर को देना है। इट मीन्स 2015 को हम 1 से इंटू करेंगे, 16 को 2 से, 17 को 3 से, 18 को 4 से एंड 19 को 5 से। अभी हम करेंगे तो आप लोग देखिएगा। इसके बाद इसमें एबनॉर्मल लॉस भी दिया हुआ है एंड एबनॉर्मल गेन भी दिया हुआ है, 2 एडजस्टमेंट्स भी दिए हुए हैं। ये दोनों एडजस्टमेंट्स आपको समझने में थोड़ी सी दिक्कत होगी तो आप लोग ध्यान से समझिएगा क्योंकि थोड़ा सा ये डिफरेंट है। तो देखिए हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। 2015 का प्रॉफिट दिया हुआ है 80,000। पहले हम प्रॉफिट एंड लॉस सबका उतारेंगे। 2016 का प्रॉफिट दिया हुआ है 1,05,000। 2017 का लॉस दिया हुआ है 20,000, तो लॉस को हम ब्रैकेट में शो करते हैं। 2018 का प्रॉफिट दिया हुआ है 1,80,000 एंड 2019 का प्रॉफिट दिया हुआ है 2 लाख। यहाँ तक का हो गया। इसके बाद देखिए एबनॉर्मल लॉस दिया हुआ है, तो मैंने हमेशा बताया कि एबनॉर्मल लॉस को हम ऐड करते हैं। यहाँ लिखेंगे ऐड एबनॉर्मल लॉस। 2016 में दिया हुआ है तो 2016 में हम ऐड करेंगे 41,500, ये हो गया। एंड 2017 में एबनॉर्मल गेन दिया हुआ है, तो एबनॉर्मल गेन को हम लेस करते हैं। 2017 में से हम लेस कर देंगे एबनॉर्मल गेन 40,000, इसे भी हम ब्रैकेट में शो करेंगे। इसके बाद देखिए एडजस्टमेंट्स की बारी, बहुत ध्यान से आप लोग देखिएगा। Closing stock as on 31st March 2015 was overvalued by 40,000. 2015 का क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यू हो गया 40,000 से। इट मींस 2015 का क्लोजिंग स्टॉक को गलती से 40,000 से ज्यादा की एंट्री कर दी गई है। ओवर वैल्यू लिखा है ना, इट मींस क्लोजिंग स्टॉक को 2015 के क्लोजिंग स्टॉक को 40,000 से ज्यादा की एंट्री कर दी गई है। तो देखिए जब क्लोजिंग स्टॉक को ओवर वैल्यू कर दिया गया तो इसका इफेक्ट प्रॉफिट पे भी पड़ा होगा। तो ध्यान दीजिएगा आप लोग, जब क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यू हो जाता है तो जिस ईयर के एंड में वो ओवर वैल्यू हो जाता है उसमें से हम लेस कर देते हैं, ठीक, लेस कर देते हैं। एंड अंडर वैल्यू का भी केस आता है। अंडर वैल्यू मीन्स अंडर वैल्यूड मीन्स अगर यहाँ अंडर वैल्यू दिया रहता, इसका मतलब ये होता कि क्लोजिंग स्टॉक को चालीस हजार से कम की एंट्री कर दी गई है। ठीक, क्लोजिंग स्टॉक मान लीजिए नब्बे हजार था, बट उसकी एंट्री सिर्फ पचास हजार की हुई है एंड यहाँ पे ओवर वैल्यू हो गया है, तो समझिए क्लोजिंग स्टॉक को सिर्फ साठ हजार लिखना चाहिए था, बट उसे वन लाख लिख दिया गया। इट मीन्स चालीस हजार और एक्स्ट्रा की एंट्री हो गई है। एंड तो देखिए अंडर वैल्यू जब होता है तो, तो जिस ईयर में वो अंडर वैल्यू होता है उसमें हम उस ईयर के प्रॉफिट में हम ऐड कर देते हैं। ठीक, आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा, थोड़ा सा ये डिफिकल्ट है। And closing stock automatic next year opening stock हो जाता है। तो देखिए जब क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यू हो जाएगा, ज्यादा की उसकी एंट्री हो जाएगी, तो उसका इफेक्ट प्रॉफिट पे भी पड़ेगा, उसकी वजह से प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा ना। तो नेक्स्ट ईयर वो ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा, तो नेक्स्ट ईयर पे भी उसका इफेक्ट पड़ेगा, नेक्स्ट ईयर का प्रॉफिट उसकी वजह से रिड्यूस हो जाएगा। सो नेक्स्ट ईयर उसे हम ऐड कर देते हैं एंड अंडर वैल्यू के केस में हम उसे लेस कर देंगे। ठीक, आप लोग सिर्फ ओवर वैल्यू समझिए, अगर अंडर वैल्यू ओवर वैल्यू दोनों एक साथ समझोगे तो थोड़ा सा आप लोग को परेशानी हो जाएगा, आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। क्लोजिंग स्टॉक को चालीस हजार से ज्यादा की एंट्री कर दी गई है, तो प्रॉफिट में भी चालीस हजार से ज्यादा की एंट्री होगी, तो इसलिए हम प्रॉफिट में से लेस कर देंगे एंड नेक्स्ट ईयर का वो ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा, उसकी वजह से प्रॉफिट घट गया होगा, तो हम उसमें ओपनिंग स्टॉक ऐड कर देंगे। देखिए यहाँ लिखेंगे लेस क्लोजिंग स्टॉक। देखिए मेरे कॉपी में जगह नहीं है इसलिए मैंने सिर्फ क्लोजिंग स्टॉक लिखा, आप लोग अपनी कॉपी में पूरा लिखना, closing value, closing stock was over value. ठीक, यहाँ लिखेंगे 2015 में हुआ है, तो यहाँ लेस कर देंगे 40,000 एंड नेक्स्ट ईयर का वो ऑटोमेटिक ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा, तो ओपनिंग स्टॉक को हम ऐड करते हैं, यहाँ लिखेंगे ऐड ओपनिंग स्टॉक, ये ऐड कर देंगे 40,000, हो गया ये। अब देखिए सेकेंड एडजस्टमेंट करते हैं, ये भी आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा। Repairs to machinery 60,000 were wrongly debited to machinery account on 1 July 2017. पहले तो आप लोग ये देखिए कि इसकी एंट्री हम कौन से ईयर में करेंगे। यहाँ 1 जुलाई 2017 लिखा है, तो 17 में करेंगे इसकी एंट्री या 18 में? तो स्टूडेंट्स इसकी एंट्री हम 18 में करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि फाइनेंशियल ईयर कितने का होता है, 2017 टू टू 2018 ये होता है फाइनेंशियल ईयर, एंड ईयर के एंड में हम एंट्री करते हैं, तो स्टार्ट होता है फर्स्ट अप्रैल से एंड एंड होता है थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड को एंड होगा। तो एंट्रीज हम एंड में करते हैं, तो इसकी एंट्री हम 2018 में करेंगे, क्योंकि ईयर के एंड में हम एंट्री करते हैं। 31 मार्च 2018 में आ रहा है तो 2018 में इसकी एंट्री हम करेंगे। अब देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, मशीन रिपेयर किया गया था, उसके लिए 60,000 खर्च किया गया, बट उसकी एंट्री क्या हुई, machinery account debit. Journal entry के थ्रू हम समझेंगे। रिपेयर्स, जब मशीन रिपेयर किया जाता है तो उसका जर्नल एंट्री क्या होता है, repairs account debit to cash, इसकी एंट्री ये होती है। बट गलती से उसकी एंट्री क्या हो गई, machinery account debit to cash, इसकी एंट्री ये हो गई। तो देखिए इन दोनों एंट्रीज में क्या फर्क है, इसका मतलब साफ-साफ समझ में आ रहा है कि मशीन को रिपेयर किया गया था जिसके लिए खर्च हुआ 60,000, बट ये देखिए इससे क्या समझ में आ रहा है, इस जर्नल एंट्री से आप क्या समझते हो, इसका मतलब ये कि 60,000 का एक न्यू मशीन परचेज किया गया, एंट्री ये हो गई है, तो इसके वजह से प्रॉफिट पे भी इफेक्ट पड़ा होगा। अगर हम ये एंट्री कर देंगे तो इसका मतलब 2017 एंड 18 में मशीन परचेज हुआ होगा तो हमारा प्रॉफिट बढ़ा होगा, इसकी वजह से प्रॉफिट बढ़ा है, जो गलत है। मशीन खरीदा तो गया नहीं था, उसका रिपेयर हुआ था, तो कंपनी में कोई मशीन नहीं आई थी, बट इधर प्रॉफिट बढ़ा हुआ दिख रहा है, एसेट बढ़ा है, इसकी वजह से प्रॉफिट भी बढ़ा है। तो इसमें से हम लेस करेंगे, यहाँ लिखेंगे लेस, यहाँ लिखेंगे हम लेस मशीनरी रॉन्गली डेबिटेड। 60,000 से प्रॉफिट बढ़ गया था, इसलिए इसमें से हम 60,000 लेस कर देंगे। ऐसा केस पीछे एक क्वेश्चन में भी आया था, क्वेश्चन नंबर 4 में। तो देखिए इसमें क्या कह रहा था कि दो कंप्यूटर्स परचेज किया गया, बट उसकी एंट्री कंप्यूटर के अकाउंट में नहीं हुई थी, इट मीन्स उसके प्रॉफिट में एसेट ऐड नहीं किया गया था, तो उसका प्रॉफिट कम शो कर रहा था, तो हम उसमें ऐड किए थे 80,000 हमने उसमें ऐड किया था। बट इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि मशीन परचेज नहीं किया गया, बट फिर भी उसके प्रॉफिट में ऐड कर दिया गया 60,000 की 60,000 हमारे पास एसेट है, बट कोई एसेट नहीं परचेज किया गया था उस ईयर में, रॉन्ग एंट्री हुई थी, इस वजह से इसमें से हम 60,000 लेस कर देंगे। अब देखिए इस पे डेप्रिसिएशन भी लग गया था, 20% का डेप्रिसिएशन भी इस मशीन पे लग गया था, तो उसकी वजह से प्रॉफिट घटा होगा। डेप्रिसिएशन हम लेस करते हैं तो उसकी वजह से प्रॉफिट घटा होगा। अब देखिए इसमें हम डेप्रिसिएशन ऐड कर देंगे, प्रॉफिट में हम ऐड कर देंगे। इस क्वेश्चन में हम लेस कर रहे थे क्योंकि एसेट में इसकी एंट्री नहीं हुई, उस वजह से इस पे डेप्रिसिएशन भी नहीं लगा था, तो हमने उसमें से डेप्रिसिएशन लगाया था, प्रॉफिट में से हमने डेप्रिसिएशन लेस किया था। इस पे रॉन्ग डेप्रिसिएशन लगा है, मशीन परचेज नहीं किया गया था बट फिर भी उस पर डेप्रिसिएशन लगा था, इसकी वजह से प्रॉफिट घटा होगा, तो हम वो अमाउंट ऐड कर देंगे। डेप्रिसिएशन अभी हम कैलकुलेट करेंगे, जो अमाउंट आएगा उसे हम ऐड कर देंगे, ऐड डेप्रिसिएशन।
अब देखिए 60,000 पे हम डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करेंगे, 60,000 इंटू रेट दिया हुआ है 20 अपॉन हंड्रेड एंड मंथ कितना हो जाएगा, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी एंड मार्च, 9 मंथ 9 अपॉन 12, ये हम कैलकुलेट करेंगे, ये हो जाएगा 9,000। ठीक, यहाँ हम लिखेंगे 9,000। आपको समझ में आया होगा क्यों हम ऐड कर रहे हैं इसमें डेप्रिसिएशन, क्योंकि जब इसका रॉन्ग एंट्री हुआ machinery account debit to cash, इसका मतलब ये कि मशीन परचेज किया गया था एंड उस पर डेप्रिसिएशन भी लगा था, तो प्रॉफिट में से डेप्रिसिएशन वाला अमाउंट उस टाइम लेस हुआ होगा, ध्यान से आप लोग समझिएगा, बट तो उसके वजह से जब लेस हुआ होगा तो उसकी वजह से प्रॉफिट घटा होगा, बट लेस तो करना नहीं था, तो वो वाला अमाउंट हम प्रॉफिट में ऐड कर देंगे। ठीक, तो 9,000 इसमें हमने ऐड किया। अब देखिए नेक्स्ट ईयर भी हम डेप्रिसिएशन लगाएंगे, क्यों लगाएंगे ये तो आप लोग को पता होगा, जिस ईयर से मशीन परचेज किया जाता है उसके next year, next year and next year हम कंटिन्यू उस पर डेप्रिसिएशन लगाते हैं, तो इसलिए इसका डेप्रिसिएशन 2019 में भी लगेगा। एंड डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड है, तो पहले हम 60,000 में से 9,000 लेस करेंगे, ये हो जाएगा 51,000। 51,000 पे हम 20% कैलकुलेट कर लेंगे, हो गया, ये आएगा 10,200। 10,200 की एंट्री हम लिखेंगे। इसमें हमने मंथ क्यों नहीं कैलकुलेट किया, क्योंकि यहाँ से अब 1 ईयर का डेप्रिसिएशन काउंट होगा, पूरे 12 महीना पे हम डेप्रिसिएशन लगाएंगे, तो इसलिए इसमें हम मंथ नहीं कैलकुलेट करेंगे। ये हो जाएगा 10,200, यहाँ लिखेंगे 10,200 एंड डेप्रिसिएशन हम ऐड करेंगे इसमें भी। टोटल एडजस्टमेंट्स हो गए। पता नहीं मैंने अच्छे से आप लोग को समझाया कि नहीं समझाया, बट मैंने पूरी कोशिश की कि आप लोग को अच्छे से समझ में आए, क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट था, आप लोग को समझने में प्रॉब्लम हो रही होगी। अब देखिए माइनस करेंगे 80,000 माइनस 40,000, ये हो जाएगा 40,000 एंड 1,05,000 प्लस 41,500 प्लस 40,000, ये हो जाएगा 1,86,500, हो गया। एंड ये दोनों को हमें माइनस करना है तो माइनस माइनस प्लस होता है, माइनस 40,000 माइनस 20,000 ये हो जाएगा माइनस 60,000, तो इसे हम ब्रैकेट में लिखेंगे। 1,80,000 प्लस 9,000 माइनस 60,000, ये हो जाएगा 1,29,000 एंड 2 लाख प्लस 10,200, ये हो जाएगा 2,10,200। ये हो गया टोटल प्रॉफिट एंड लॉस हमारा निकल गया। अब हम वेटेड एवरेज प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे, तो उसके लिए भी हमें एक फॉर्मेट बनाना पड़ेगा।
यहाँ लिखेंगे ईयर्स, प्रॉफिट एंड लॉस भी लिखेंगे क्योंकि यहाँ लॉस भी दिया हुआ है 60,000 का। Profit and loss, weight and product, ये हो गया 2015, 2016, 2017, 2018 एंड 19। 2015 का प्रॉफिट आया है 40,000, 2016 का प्रॉफिट आया 1,86,500 एंड 2017 का लॉस आया है 60,000, 2018 का प्रॉफिट आया 1,29,000, 2019 का प्रॉफिट आया है 2,10,200। वेट लिखेंगे 1 2 3 4 एंड 5। यहाँ लिखा था ग्रेटेस्ट वेट लास्ट ईयर को दिया जाएगा, तो ग्रेटेस्ट वेट लास्ट ईयर को दिया गया। अब इंटू करेंगे हम 40,000 इंटू 1 40,000, 1,86,500 into 2 3,73,000, 1,60,000, sorry students यहाँ ये ब्रैकेट में था, 60,000 इंटू 3 ये हो जाएगा 90,000 इन दी ब्रैकेट, क्योंकि यहाँ पे भी ब्रैकेट है, सॉरी सॉरी थ्री सिक्स एटीन होता है, 1,80,000, 1,29,000 इंटू 4 ये हो जाएगा 5,16,000, 2,10,000 इंटू 5 ये हो जाएगा, कितनी गलतियां हो रही मुझसे, 2,10,200 हो गई, 2,10,200 इंटू 5 ये हो जाएगा 10,51,000। स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन मैं दूसरी बार आप लोग को एक्सप्लेन कर रही हूँ। फर्स्ट टाइम मैंने इस पे वीडियो बनाया था बट वो वीडियो मैंने डिलीट कर दिया। फिर मैं आज आप लोग के लिए ये दोबारा वीडियो बना रही हूँ क्योंकि उस वीडियो में मैंने उतने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया था, ये डिफ-, डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था, तो मैंने सोचा बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी, तो इसलिए आज मैं सेकेंड टाइम ये वीडियो बना रही हूँ। 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 ये हो जाएगा 15 एंड इन सबको हम ऐड करेंगे 40,000 प्लस 3,73,000 प्लस 5,16,000 प्लस 10,51,000, ये हो जाएगा 19,80,000। इसमें से हम ब्रैकेट वाला लेस करेंगे, माइनस 1,80,000, ब्रैकेट वाले को हम लेस करते हैं ना, ये हो जाएगा 18 लाख, ये आया। अब देखिए हम इसे फॉर्मूले में पुट करेंगे तो फॉर्मूला क्या होता है इसका, weighted average profit is equal to total of product of profit upon total of weight. Total of product हमारा कितना आया, टोटल 18 लाख आया, 18 लाख एंड टोटल वेट आया 15। ये लिखेंगे 18 लाख अपॉन 15, ये हम डिवाइड करेंगे, ये हो जाएगा 1,20,000। अब हम गुडविल कैलकुलेट करेंगे, goodwill is equal to 1,20,000 into weighted average profit into number of year purchase होता है ना, तो आपके क्वेश्चन में कितना ईयर परचेज दिया हुआ है, 3 ईयर्स परचेज इंटू 3 करेंगे, ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स एंड थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। स्टूडेंट्स देखिए हमारा आंसर भी मैच हो गया, 3,60,000। सो स्टूडेंट्स Question9 हमने कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम न्यू टॉपिक पढ़ेंगे, सुपर प्रॉफिट मेथड। ये टॉपिक बहुत सिंपल है, इसके बाद आने वाले सारे क्वेश्चन सिंपल है। So if you like my video then please like, share and comment and do subscribe my channel. Thanks for watching.